नमस्कार छात्रों, कवितावली उत्तरकांड से आज भाग दो हम पढ़ेंगे। भाग एक हम पूर्ण कर चुके थे और भाग एक मैंने बहुत अच्छे से आपको समझा दिया था। आशा है कि आप सभी वीडियोस देख रहे होंगे। ये जो आपके पास पाठ है, बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ है। आपके बोर्ड एग्ज़ाम के लिए भी बहुत सारे प्रश्न इससे पूछे जाते हैं। तो आशा है कि आप ध्यानपूर्वक सुनेंगे जो भी मैं आपको समझा रही हूँ। सो, आइए आज भाग दो हम पढ़ लेते हैं। भाग एक में मैंने आपको समझा दिया था कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने अपने समय का सत्य बताया है, किस तरह से उस समय की सामाजिक और आर्थिक स्थिति को बताया है और इस छंद में भी हम वही पढ़ेंगे। ठीक है, तो आइए प्रारंभ करते हैं। क्या कह रहे हैं? खेती ना किसान को, भिखारी को ना भीख, बलि बनिक को बनिज, न चाकर को चाकरी। जीविका विहीन लोग सीधमान सोच बस, कह एक एक सो कहाँ जाए का करी। वेदों पुराण कहा लोक बिलोकत, साकरे सब पे राम रावण कृपा करी। दरिद्र दशा दब, दरिद्र दशानन दबाए दुनी, दीन बंधु दुरित दहन देखी तुलसी हाहाकार करी। सो, पहले इस छंद का हम भावार्थ और व्याख्या मैं आपको समझाऊंगी। सबसे पहले ये छंद है, छंद क्या होते हैं वो मैं आपको पूरे जो कवितावली है पूरा पढ़ने के पश्चात मैं आपको समझाऊंगी। यहाँ पर तुलसीदास जी ने कलयुग का वर्णन करते हुए कलयुग के वर्णन करने के बहाने अपने युग का सत्य बताया है। अपने युग में जो वो सोलहवीं सदी की बात करते हैं, उस युग में कैसी स्थिति थी हमारे देश की, संसार की, वह सत्य वो बताने का प्रयास कर रहे हैं। और साथ में ही दास्य भाव हमें यहाँ पर देखे दिखेगा। ठीक है, सो क्या कह रहे हैं पूरे जो छंद है उसको पढ़ने से पहले मैं आपको शब्दार्थ हम देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले खेती का अर्थ आप सभी को पता है, खेत, किसान, किसान, भिखारी अर्थात भीख मांगने वाला, और बलि का अर्थ क्या होता है यहाँ पर दान, बलि का अर्थ दान देना। बनिक अर्थात व्यापारी, पिछले भी छंद में भी हम पढ़ चुके थे, बनिज अर्थात व्यापार, चाकर अर्थात नौकर सेवक, चाकरी अर्थात नौकरी सेवा करना। जीविका का अर्थ क्या होता है? अर्निंग करना, कमाई, आ, मतलब इनकम जिसे कहते हैं। विहीन अर्थात विहीन, विहीन मतलब कमी होना। लोग, लोग अर्थात लोग, जनता। सीधमान, सीधमान का अर्थ होता है दुखी, सोच अर्थात सोच, बस अर्थात बस। आप क्या करें, कहें एक एकन को आगे क्या है? एकन को अर्थात एक एक और कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि कहाँ जाए, क्या करें, कहाँ जाए अर्थात कहाँ जाना और क्या करें। वेदो वेदो अर्थ वेद, पुराण अर्थात पुराण। आप सभी को पता है कि वेद चार होते हैं, पुराण अट्ठारह पुराण। और हमारे क्या है, वेदों, हमारे देश में वेदों और पुराणों का बहुत बहुत ही महत्व है। कहीं कहीं लोकों अर्थात लोक, बिलोकति अर्थात किस तरह से आ, उस चीज़ को प्रकट करना। सांकरे अर्थात संकट में, सबे अर्थात सब, राम अर्थात राम, रावणी अर्थात रावण, और कृपा अर्थात दया करना, कृपा करना, दारिद, दारिद अर्थात गरीबी, और दसानंद अर्थात दस सिर वाला अर्थात रावण, दबाई अर्थात दबाया, दूनी का अर्थ संसार, दीन बंधु अर्थात जो दीन गरीबों के जो बंधु हैं, दीन अर्थात दीन दुखियों के जो बंधु हैं अर्थात दीन बंधु भगवान राम। और दुरित दहन, दुरित दहन का अर्थ होता है दुरित अर्थात पाप, दहन अर्थात समाप्त करना, जलाना, और तुलसी हाहाकार करी अर्थात हाहाकार करना, दुख दुख प्रकट करना। ठीक है, तो हम इसका भावार्थ जान लेते हैं। सबसे पहले तो इसका भावार्थ क्या होगा, मैं आपको पहले विशेष बता दूँ कि उस समय के, के सत्य का वर्णन किया है तुलसीदास जी ने, और कह रहे हैं कि उस समय और कलयुग का भी ये सत्य है, स्वाभाविक ही ये सत्य है। आज अगर हम देखें तो कोविड के कारण संपूर्ण विश्व जिस परेशानी से जूझ रहा है, उस परेशानी का भी ये एक, एक अंश मैं कहूँ कि एक सॉरी एक अंश से भी बहुत अत्यधिक कि आज का भी ये सत्य देखा जा सकता है। सो आगे क्या कह रहे हैं कि खेती ना किसान को, कि पहली लाइन का अर्थ देखेंगे। खेती ना किसान को, कि किसान के पास खेती करने के लिए नहीं है, भिखारी को ना भीख, भिखारी के पास भीख नहीं है, क्योंकि जब लोगों के पास पैसे नहीं होंगे, लोगों की आर्थिक स्थिति सही नहीं होगी, तो उनके पास भीख देने के लिए कुछ नहीं होगा। भिखारी को न भीख, बलि, बलि अर्थात दान, दान करने के लिए, दानी के लिए जो दान मांगने वाले हैं वो उनके पास दान नहीं है। और ऋषि मुनियों को जो दान मिलता है, वो जो जिन लोगों की आर्थिक स्थिति सही होती है वही दान करते हैं। तो जब किसी के पास पैसे ही नहीं होंगे तो वो दान भी कहाँ से करेगा। सो बनिक को, बनिक को बनिज, बनिक अर्थात एक व्यापारी, और बनिज अर्थात व्यापार नहीं है। एक व्यापारी के पास व्यापार नहीं है तो लोग, लोग व्यापार नहीं है तो लोग सामान भी कहाँ से खरीदेंगे। न चाकर को चाकरी, और नहीं एक सेवक के पास कोई आ, सेवा करने के लिए कुछ क्या है, साधन है।
एक नौकर के पास नौकरी नहीं है। सो जीविका विहीन सार इस संसार में जितने भी लोग हैं वो क्या हो गए, जीविका विहीन हो गए। अर्थात उनके पास पैसों की कमी हो गई, धन धन के बिना वो विहीन हो गए, अपना जीवन कैसे यापन कर रहे हैं, क्योंकि आर्थिक स्थिति बहुत ही भयानक हो गई है, अकाल की स्थिति हो गई है। इसलिए अब वो सोच रहे हैं कि जीविका विहीन विश्व में सभी लोग हो गए हैं। और सीधमान सीधमान अर्थात दुखी लोग, ये संसार में सभी लोग क्या हो गए, दुखी हो गए हैं और यही सोच रहे हैं, सोच बस अर्थात यही सोच रहे हैं, कहीं एकन एकन सो, एक एक करके सभी को एक दूसरे को यही बात कह रहे हैं कि कहाँ जाएँ, कहाँ जाएँ और क्या करें। कोई प्रश्न सूचक चिन्ह है, अर्थात एक दूसरे से यही प्रश्न करें कि आप क्या करें, कहाँ जाएँ, कहाँ क्या करें। अगर मैं सोचूं तो जब आर्थिक मंदी आती है, आप सभी साइंस के स्टूडेंट भी हैं और कॉमर्स के भी हैं, आर्ट्स भी हैं, तो आप सभी को पता है कि जब रिसेशन का दौर आता है, आर्थिक मंदी का दौर आता है, तो साथ में ही जब विश्व की स्थिति सही नहीं होती है तो उसी समय में अकाल भी पड़ जाता है और बहुत सारी कमियाँ उस समय हो जाती हैं। तो उसी समय को के अकाल की दशा जो है वो तुलसीदास जी बता रहे हैं कि सभी एक दूसरे से जो दुखी लोग हैं वो पूछ रहे हैं कि अब क्या करें, कहाँ जाएं। और आगे क्या कह रहे हैं तुलसीदास जी, आगे कह रहे हैं कि वेद पुराणों में भी ये कहा गया है, सभी लोग परेशान हैं, जीविका विहीन हो गए हैं और उन्होंने कहा है कि जब कि क्या करे, कहाँ जाए। आप कह रहे हैं कि वेद पुराण में भी कहा गया है, वेद पुराणों कही लोक बिलोकत, कि वेद पुराणों में भी कहा गया और लोक लोकहु अर्थात संसार में, बिलोकत अर्थात देखा गया है, उसका अनुभव किया गया है, उसे समझा गया है, देखा गया है कि आ, क्या अब क्या देखा गया है वो देखें। पहले कह रहे हैं तुलसीदास जी कि वेद पुराणों में भी कहा गया है, वेद पुराणों में भी कहा गया है, लोकहु विलोकत अर्थात पूरे संसार में भी ये देखा गया है, देखा भी गया है कि जब जब संकट आता है, सांकरे सभी पे, सांकरे अर्थात संकट और, और सांकरे सभी पे अर्थात संकट, जब संकट में दुखी में जब सब सब पर संकट आता है, दुखी आता है, तो क्या होता है, तो राम, राम के आगे क्या है, संबोधन चिन्ह है, तो हे राम रावरे कृपा करें, कि हे राम आप ही क्या करते हो, कृपा करते हो, आप ही क्या करते हो, हम सब पर, पूरे विश्व पर क्या करते हो, कृपा करते हो। तो तुलसीदास जी क्या कह रहे हैं कि सभी लोग जीविका विहीन हो गए हैं। आप ये सोच रहे हैं कि कहाँ जाएँ, क्या कहें। आगे तुलसीदास जी कह रहे हैं कि वेद पुराणों में भी कहा गया है और संसार में ही देखा भी गया है, ये अनुभव भी किया गया है, लोक बिलोकत अर्थात और ये देखा भी गया है कि जब जब सांकरे सभी पे सभी पे संकट आता है तो राम संबोधन चिन्ह का अर्थ हे राम, आप ही क्या करते हो, कृपा करते हो, हे राम आप ही रास्ता दिखाते हो, आप ही इस चीज़ का क्या करते हो, उद्धार करते हो, आप ही गरीबों का जो दुखी हैं उनका क्या करते हो, उनका उद्धार करते हो। और दरिद्र दशानन, दरिद्र दशानन, दरिद्र अर्थात गरीबी, दशानन गरीबी को ही दशानन कहा गया है, तो यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा, रूपक अलंकार। दरिद्र दशानन, दशानन अर्थात रावण, दबाई, दबाई अर्थात जो रावण के शिकंजे में ये सब दुख, एक आर्थिक स्थिति को रावण से कंपेयर किया गया है कि जो ये दरिद्र अर्थात गरीबी रूपी जो ये रावण ने सबको, पूरे संसार को अपने शिकंजे में कसा है, अपने कब्जे में ले लिया है। क्या करें, क्या करें, दुनिया अर्थात दुनिया को दबाई अर्थात दबा दिया है कि इस गरीबी संकट रूपी रावण ने अपने शिकंजे से इस संसार को, दुनिया अर्थात दुनिया को, संसार को दबा दिया है। दीन बंधु, फिर से संबोधन चिन्ह अर्थात फिर से वो भगवान राम को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि हे दीन बंधु, दीन अर्थात दुखियों के दुख हरने वाले बंधु, दुखियों के भाई, आप ही क्या करोगे, दुरित दहन, दुरित अर्थात पाप का जो रावण रूपी जो दरिद्र है, जो संकट है, उस पाप का क्या करोगे, दहन करोगे। और इस इस पाप को, जो पाप की ज्वाला भड़क रही है, जो गरीबी भड़क रही है, जो आर्थिक स्थिति इतने कष्ट में है, इसे तुलसीदास देखकर क्या कर रहे हैं, हाहाकार मचा रहे हैं। तुलसीदास इसमें दुख प्रकट कर रहे हैं और अपने राम को पुकार रहे हैं कि हे राम, अब आप ही इस संसार का क्या कर सकते हैं, उद्धार कर सकते हैं। इस संसार को रावण रूपी जो है दरिद्रता ने, रावण रूपी संकट ने दबा दिया है और पाप की ज्वाला में सब जल रहे हैं। अर्थात आप इस पाप का क्या करो, विनाश करो। हे दीन बंधु, अब आप ही उद्धार करो। सो क्लियर टू एवरीवन। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि तुलसीदास जी ने महत्व मुख्य रूप से अवधी भाषा में ही जो रामचरितमानस का जो जो लेख किया है, रामचरितमानस को उन्होंने अवधी भाषा में लिखा है, परंतु ब्रज भाषा भी उनका कहीं कहीं पर देखने को मिलता है और यहाँ पर भी हमें ब्रज भाषा भी देखने को मिलती है। तो ब्रज भाषा भी तीनों छंदों में है। और विशेष क्या है इसमें, अनुप्रास अलंकार आप अगर ढूंढेंगे तो आप सभी को पता है अनुप्रास अलंकार बहुत आसान है, तो अनुप्रास अलंकार आपको बहुत आसानी से मिल मिल जाएगा। दुरिद्र दशानन और दरिद्र इसमें रूपक अलंकार है, मैं आपको बता चुकी थी। कवि छंद है और तत्कालीन आर्थिक दशा का वर्णन यहाँ पर किया गया है। क्लियर टू एवरीवन? अर्थात यहाँ पर तुलसीदास जी ने अपने समय की स्थिति को, कलयुग का वर्णन करते हुए अपने समय की स्थिति को भी दिखाया है और आज के समय की भी स्थिति कहीं ना कहीं मुझे ये दिखाई देती है। सो रस में कौन सा होगा? करुण रस और भक्ति रस दोनों ही यहाँ पर, करुण और भक्ति दोनों रस यहाँ पर देखने को मिलते हैं। क्लियर टू एवरीवन? सो अब तीसरा जो छंद है वो पढ़ते हैं। दो छंद हम पूरा कर चुके थे, तीसरा छंद आज फिर हम पढ़ते हैं। तीसरा छंद क्या है, अब इसको ध्यानपूर्वक आप देखेंगे। तीसरे छंद में तुलसीदास जी कह रहे हैं, धूत कहो अवधूत कहो, राजपूत कहो जोलाहा कहो, कहो कोई, काहू की बेटी सो बेटा न ब्याहत, काहू की जाति बिगार न सो हो, तुलसी सरनाम गुलाम है राम को, जाको रुचे सो कहो कछ को, मांगी के खैबो मजीद को सोइबो, लेबी को न एको न देवी को न दो। अब पार्ट थ्री अर्थात तीसरा छंद जो है वो मैं आपको समझा रही हूँ, ध्यानपूर्वक से सुनिए और समझिए। इससे पहले हम क्या देखेंगे, शब्दार्थ देखेंगे। शब्दार्थ ध्यान से समझना। धूत, धूत का अर्थ है धूर्त, ठीक है, त्यागा हुआ। अवधूत का अर्थ है संन्यासी, राजपूत राजपूत, कहो अर्थात कहो, जोलाहा अर्थात जोलाहा, जोलाहा अर्थात जो कपड़े बुनते हैं, जोलाहा कहो। और काहू की बेटी सो काहू अर्थात किसी की बेटी सो अर्थात बेटी। ब्याह, ब्याह का अर्थ होता है ब्याह करना, काहू के अर्थात किसी की जाति, विगार अर्थात विगार अर्थात बिगाड़ना, विगार का अर्थ क्या होता है बिगाड़ना, और न सो, ठीक है। और आगे क्या करें, सरनाम, सरनाम का अर्थ क्या है यहाँ पर, सरनाम अर्थात विख्यात है, प्रसिद्ध है। राम को, जा को रुचि, रुचि का अर्थ क्या होता है इंटरेस्ट, सो कहो कुछ कछु, कछु सो कि कछु, कछु अर्थात कुछ भी कहो। मांगी के खैबो, खैबो का अर्थ क्या है खाना। मसीद, मस्जिद का अर्थ, मसीद का अर्थ है मस्जिद। सोइबो का अर्थ है सोना। लेबी को अर्थात लेना, एको, एको अर्थात एक, और लेबी को एक ना देवी को, देवी को अर्थात देना, और दो अर्थात दो। सो क्या है पूरा, अब इस सब इस पूरे जो छंद को है वो समझ लेते हैं, ठीक है।
तुलसीदास जी कह रहे हैं कि धूत कहो, धूत अर्थात धूर्त कहो चाहे मुझे, या अवधूत कहो, अवधूत अर्थात संन्यासी कहो, राजपूत कहो या जोलाहा कहो, जोलाहा अर्थात कपड़े बुनने वाला कहो, कुछ भी कहो, क्योंकि आपकी, आप कहने में स्वतंत्र हो, आप मुझे कुछ भी कह सकते हो कि मैं धूर्त हूँ, मैं अवधूत, मैं संन्यासी हूँ, मैं राजपूत हूँ या मैं जोलाहा हूँ, जो आपकी इच्छा है वो कहो। क्योंकि काहू अर्थात क्योंकि, काहू का अर्थ क्या बताया मैंने, क्योंकि कि काहू की किसी की बेटी सो बेटा ना ब्याह, बेटी सो ब्याह ना बाप। आप मुझे कुछ भी कहो क्योंकि मुझे काहू अर्थात किसी की बेटी सो बेटा ना ब्याह, अर्थात क्योंकि मुझे किसी की बेटी से अपने बेटे का ब्याह अर्थात ब्याह नहीं करना है। आप मुझे कुछ भी कह सकते हैं कि मैं इस धर्म का हूँ, इस जाति का हूँ, क्योंकि मेरे को तो किसी की बेटी का विवाह अपने बेटे से नहीं करना है, किसी की बेटी का बेटे का विवाह या अपनी बेटी से नहीं करना। काहू की रुचि जाति विगार न सो, और आगे कह रहे हैं काहू की जाति बिगाड़ न सो, और ना ही मुझे किसी कोई जाति के बिगड़ने की चिंता है। ठीक है, आगे कह रहे हैं मुझे कोई मतलब नहीं है कि मैं, मैं किस जाति का आप मुझे समझ रहे हो, क्योंकि मुझे अपने बेटे बेटा बेटी के विवाह तो किसी से करवाना नहीं है। और इसीलिए कहो कि किसी की जाति का बिगड़ने का, कि भाई संबंध बिगड़ रहे हैं, जाति बिगड़ रही है, उसकी भी मुझे चिंता नहीं है। मैं क्या हूँ, तुलसी सरनाम, सरनाम, क्योंकि तुलसी के सरनाम है, विख्यात है, गुलाम है राम को, कि जो क्योंकि सब जानते हैं संसार में, सभी जानते हैं कि तुलसी सिर्फ क्या है, राम का गुलाम है, और राम के गुलाम के रूप में वो विख्यात है। पूरे संसार में सभी जानते हैं कि तुलसी किसके गुलाम हैं, किसके सेवक हैं, किसके भक्त हैं, राम के भक्त हैं। जाको रुचि सो कहो कुछ और, कह रहे हैं अब इसके बाद जिसकी जो रुचि है, जिसका जो जी में आता है, जिसका जो मन में आता है, सो कछो कछ ओ, वो कुछ भी कह सकता है मुझे। जिसके जो मन में आता है वह मुझे कुछ भी कह सकता है। इसलिए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मुझे इस जाति पाति से कोई संबंध नहीं है, ना मुझे अपने बेटी का विवाह किसी के बेटे से करना, ना बेटी बेटे का विवाह किसी की बेटी से करनी है, तो उसका मुझे कोई मतलब नहीं है। मैं सिर्फ भगवान राम के सेवक, भगवान राम के भक्त के रूप में क्या हूँ, प्रसिद्ध है, से पूरा संसार जानता है। और आगे क्या कह रहा हूँ, मैं क्या करता हूँ, आगे तुलसी क्या तुलसी क्या कर रहे हैं कि मैं क्या करता हूँ, मैं।
मांग के खैबो, मांग के खाता हूँ। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि मैं भिक्षा मांग के खाता हूँ, भिक्षा माँगता हूँ और मस्जिद को सोइबो, और मस्जिद में सोता हूँ, सोइबो अर्थात सोता हूँ। यहाँ पर तुलसीदास जी ने हर जाति का और धार्मिक एकता का प्रमाण दिया है। वो हिंदू धर्म थे, भगवान राम के वो भक्त थे, परंतु उन्होंने मस्जिद शब्द का प्रयोग कर कर यहाँ पर धार्मिक उदारता का भी परिचय दिया है। जाति, जातिवाद का उन्होंने विरोध किया है। तो आगे कह रहे हैं क्योंकि मैं क्या करता हूँ, मस्जिद मांग के खाता हूँ, भिक्षा मांग के खाता हूँ और मस्जिद में सोता हूँ। लैबी को एक, और मुझे क्या करना है, लैबी को अर्थात लेना एक, लेना मुझे एक नहीं, न देवी को दो और न देना दो। तो ये क्या है, एक मुहावरा, न देना एक न लेना दो, तो सॉरी न लेना एक न देना दो, ये मुहावरा यहाँ पर प्रकट होता है। आप पूरा अर्थ मैं आपको समझा दूँ। सबसे पहले विशेष क्या है यहाँ पर, एक स्वामी भक्त के रूप में तुलसीदास जी ने अपने आप को यहाँ पर उजागर किया है। साथ में ही उन, वो इतने विद्वान थे तुलसीदास जी, इतना ज्ञान उन्हें था, इतनी सारी रचनाएँ उन्होंने लिखी कि इन सब रचनाओं के बाद वो इतने प्रसिद्ध हो गए थे कि वो किसी भी जाति विरोध का और धार्मिक जो धर्मवाद है, जो सांप्रदायिकता है, उसका विरोध वो आसानी से कर सकते हैं। इस सब का आत्मविश्वास उनके अंदर आ गया था। इसलिए यहाँ पर उनका स्वामी भक्त अर्थात भगवान राम के रूप में वो जो गुलाम भगवान राम के कह रहे हैं, वो तो एक चीज़ दिखती है। दूसरा आत्मविश्वास दिखता है कि वो जातिवाद का विरोध कर सकते हैं, सांप्रदायिकता का विरोध कर सकते हैं। ब्रज भाषा मैंने आपको बताया, शांत रस ब्रज और अवधि भी कहीं कहीं पर दिखती है। शांत रस यहाँ पर है, ठीक है। जातिवाद का उन्होंने विरोध किया है और साथ में ही उन्होंने क्या किया, एक बार मैं फिर से कहूँ, उन्होंने कहा कि क्या है, मुझे तुम दूत कहो, संन्यासी कहो, राजपूत कहो या जुलाहा कहो, मुझे कोई फ़र्क अब नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने ना किसी की बेटी का ब्याह अपने बेटे से करना है और ना ही मुझे कोई जाति बिगड़ने की चिंता है। स्वाभाविक सी बात है, आप सभी को पता है कि मोस्टली जो हमारे हिंदू धर्म में है कि हाँ, जाति को देखकर अच्छे से विवाह किया जाता है और जाति के बाहर भी अगर विवाह होता है तो वो अन, वो अंतर्विवाह जिसे हम इंटरकास्ट कहते हैं वो हो जाता है, तो वो भी बुरा है। जाति जाति की अत्यधिक हम छाँटा छाँटी करेंगे, छटनी करेंगे तो वो भी गलत है। इसलिए वो जातिवाद जातिवाद का पूरा विरोध यहाँ पर कह रहे हैं। और आगे कह रहे हैं कि साथ में इसी बात को कहने में उन्होंने ये भी प्रमाण दिया है कि कोई भी संत है उसकी कोई जाति नहीं होती। फक्कड़ भाषा का उन्होंने यहाँ पर प्रयोग किया, फक्कड़ रूप से कहा है कि मुझे किसी की बेटी या बेटे का विवाह नहीं करवाना जो मैं जाति पाति के चक्कर में पड़ूँ। तो वही चीज़ वहाँ पर वो दिखा रहे हैं कि मुझे वो सब चीज़ें किसी के चक्कर में नहीं पड़ना है और मैं जाति बिगड़ने की भी चिंता मुझे नहीं हूँ। मैं सिर्फ़ एक गुलाम हूँ। किसका? तुलसी किसकी गुलाम है? राम के सेवक हैं। और जिसकी जो भी रुचि है, जिसका जो भी मन में आए वो मुझे कह सकता है, क्योंकि मैं क्या करता हूँ, मेरा अपना कोई घर बार नहीं है, अपना कोई ऐसा अस्तित्व नहीं है कि जिसके बिगड़ने की मुझे चिंता हो, क्योंकि मैं मांग के खाता हूँ, मस्जिद में सोता हूँ और मुझे किसी की एक, किसी को किसी का लेना नहीं है, किसी को दो देना नहीं है। तो लेना और देना ये क्या है? मुहावरा है। सो, छात्रों, आई होप कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। शांत रस है, अनुप्रास अलंकार आपको बहुत जगह देखने को मिलेगा, ठीक है। और तुलसीदास जी ने इस छंद में, तृतीय छंद में क्या किया है? धार्मिक उदारता का परिचय दिया है, धार्मिक एकता का परिचय दिया है कि उनके लिए सभी धर्म एक समान हैं। साथ में ही जातिवाद का उन्होंने विरोध किया है कि कि किस वो इस तरह से जाति पाति में पड़ने वाले लोगों का भी विरोध करते हैं। और आत्मविश्वास जो उनके अंदर आया है वो उन्होंने स्पष्ट रूप से दिखाया है। और स्वामी भक्ति यहाँ पर देखने को मिलती है। सो छात्रों, आज के लिए इतना ही। आशा है कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। भाग तीन और चार में इस पूरी कवितावली का हम देखेंगे। अगले भाग में हम जो जो पढ़ेंगे वो लक्ष्मण मूर्छा और राम विलाप है, जो कि अगले भाग में हम पढ़ेंगे और बहुत महत्वपूर्ण भाग होगा ये तीसरा और जो चतुर्थ भाग होगा वो महत्वपूर्ण होगा। सो आप एक्टिव रहिए और प्रॉपर वीडियोस देखिए तो आपको अच्छे से समझ में आएगा और नोट्स प्रॉपर नोट करते जाइए। धन्यवाद।